जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे 2011 में टेंथ बोर्ड में आया हुआ question number seven, solve for x and y. ये हमें दो समीकरण दिए गए हैं और हमें x और y की वैल्यू निकालनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला समीकरण है हमारा दो बटे एक्स प्लस तीन बटे y is equal to thirteen, समीकरण नंबर एक। ओके, दूसरा है पाँच बटे एक्स माइनस चार बटे वाई बराबर माइनस टू, ये है दूसरा समीकरण। तो हम समीकरण एक को चार से गुणा करेंगे और समीकरण दो को हम करेंगे तीन से, ताकि ये जो y है हमारा ये बिल्कुल बराबर आ जाए। ठीक है, तो देखिए चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तेरह चौके बावन। ओके, तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह, तीन दूनी छः। हमने पहले समीकरण को चार से और दूसरे समीकरण को तीन से गुणा किया ताकि हमारा y जो है वो बराबर आ जाए। तो देखिए y बराबर आ गया। अब दोनों समीकरण को जोड़ने पर बारह वाई से बारह बटे वाई से बारह बटे वाई कैंसिल, because ये प्लस का है और ये माइनस का है। ठीक है, ये दोनों यहाँ पर जुड़ जाएंगे। आठ एक्स प्लस पंद्रह बटे एक्स, देखिए आठ एक्स प्लस पंद्रह बटे एक्स बराबर फिफ्टी टू में से माइनस किया सिक्स को तो हमें मिला फोर्टी सिक्स। अब यहाँ दोनों के छेद एक जैसे हैं तो ऊपर आठ, एक नीचे से हम एक बारी छेद ले लेंगे और ऊपर आठ प्लस पंद्रह बराबर फोर्टी सिक्स। ठीक है, आठ प्लस पंद्रह हो गया ट्वेंटी थ्री बराबर फोर्टी सिक्स एक्स। ओके, ये एक्स यहाँ पे हो गई तिरछी गुणा, ये यहाँ पर भाग हो रहा था, इस तरफ जाके ये गुणा हो गया तो हमें मिला फोर्टी सिक्स एक्स। ओके, अब ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं, इस तरफ आएगा तो फोर्टी सिक्स भाग हो जाएगा, तो हमारा जो वैल्यू हो जाएगी एक्स की तेईस बटे फोर्टी सिक्स। अब दोनों तेईस से कट रहे हैं, तेईस से कम तेईस, तेईस दूनी फोर्टी सिक्स। ठीक है, तो हमारा एक्स आ गया एक बटे दो। अब जो एक बटे दो हमारा एक्स आया है इसको हम रखेंगे समीकरण एक में। ठीक है, समीकरण एक में हमने x की वैल्यू रख दी दो बटे एक बटे दो, यहाँ पर x है समीकरण एक में तो इसलिए एक बटे दो plus three upon y is equal to thirteen. अब ये दो ऊपर चला जाएगा तो दो गुणा दो क्या हो जाएगा चार, एक को नहीं लिखना है, प्लस तीन बटे वाई बराबर तेरह, तो तीन बटे वाई को यहीं छोड़ देंगे, चार यहाँ प्लस हो रहा है उस तरफ जाएगा तो माइनस। ठीक है, तेरह में से चार गया तो नौ, यहाँ रह गया तीन बटे वाई। अब इन दोनों की तिरछी गुणा, ये यहाँ भाग हो रहा है इस तरफ जाके गुणा तो हो जाएगा नाइन वाई, थ्री बराबर नाइन वाई। ओके, तो थ्री बराबर नाइन वाई, यहाँ पर ये गुणा हो रहा है नौ, इस तरफ आएगा तो भाग, तो हो जाएगा तीन बटे नौ बराबर वाई। अब दोनों तीन से कैंसिल हो रहे हैं तो थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो हमारा आ गया एक बटे तीन, यानी कि x बराबर आया हमारा एक बटे दो और y बराबर आया एक बटे तीन। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।